सो हे गाइज, अक्सर हम लोग अपनी डेली लाइफ में बोलते हैं कि मैं सिगरेट पीना छोड़ दिया हूँ, मैं वहाँ जाना छोड़ दिया हूँ, मैं झूठ बोलना छोड़ दिया हूँ, मैं उससे बात करना छोड़ दिया हूँ, वह पढ़ना छोड़ दिया है, वह लिखना छोड़ दिया है। तो इस तरह के वाक्य को इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? तो चलिए आज की इस video में यही सीखते हैं कि इसे इंग्लिश में कैसे बोलते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस तरह के वाक्य को इंग्लिश में बनाने के लिए Given up का इस्तेमाल किया जाता है। Given up का हिंदी में अर्थ होता है छोड़ दिया। तो चलिए इसे बनाने का रूल समझ लेते हैं। तो इस तरह के वाक्य को इंग्लिश में बनाने के लिए सबसे पहले लिखते हैं सब्जेक्ट, उसके बाद से लिखते हैं हैज़ या हैव। यह हैज़ और have subject के अनुसार बदलता है। उसके बाद से लिखेंगे Given up, उसके बाद से लिखेंगे वर्ब की आईएनजी फॉर्म, उसके बाद से लिखेंगे अदर वर्ड अगर होगा तो। तो चलिए इसे एग्जाम्पल के माध्यम से और अच्छी तरह से समझते हैं। तो हमारा पहला एग्जाम्पल है, मैं झूठ बोलना छोड़ दिया हूँ। मैं झूठ बोलना छोड़ दिया हूँ। तो इसे इंग्लिश में कहेंगे I have given up telling a lie. I have given up telling a lie. हमारा दूसरा एग्जाम्पल है, मैं उससे बात करना छोड़ दिया हूँ। मैं उससे बात करना छोड़ दिया हूँ। I have given up talking to her. I have given up talking to her. Next है, मैं सिगरेट पीना छोड़ दिया हूँ। तो इसे इंग्लिश में कहेंगे I have given up smoking. I have given up smoking. Next है, वह पढ़ना छोड़ दिया है। He has given up reading. He has given up reading. एक सवाल आपके लिए, इसका जवाब कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। मैं टीवी देखना छोड़ दिया हूँ। मैं टीवी देखना छोड़ दिया हूँ। इसका जवाब कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख करके दीजिएगा। अगर नहीं समझ में आता है तो ये video फिर से देखिए।